हाय फ्रेंड्स, हमारे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी जिसका नाम है उपमा। इसे आप ब्रेकफास्ट में सर्व कर सकते हैं। तो फिर चलिए इस शानदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे लिया है मैंने आधे कप के करीब सूजी। इसे हमें ड्राई रोस्ट करना है। इसे रोस्ट होने में 2 से 3 मिनट का टाइम लगता है। इस तरह से आप रोस्ट करेंगे तो इसमें जो भी मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाएगा और साथ ही साथ इसका जो कच्चापन है वो भी निकल आता है। तो फ्लेम को हमें लो टू मीडियम रखना है और ध्यान रहे इसका कलर चेंज होना नहीं चाहिए। ये सूजी हमारा रोस्ट हो गया है। अब मूंगफली को भून लेते हैं। तो कढ़ाई में मैंने डाल दिया है 2 चम्मच के करीब रिफाइंड तेल और आधे कप मूंगफली के दाने। इसे 3 से 4 मिनट के लिए भून लेंगे। आप चाहे तो मूंगफली को रोस्ट करके भी ले सकते हैं, आपको जैसा पसंद हो। ये देखिए मूंगफली हमारा भुन गया है और बहुत ही बढ़िया कलर आया है। इसे भी निकाल लेते हैं और इसे तेल में डाल देते हैं किशमिश। आप चाहे तो किशमिश को बिना भुने हुए भी ले सकते हैं या फिर किशमिश की जगह पे आप काजू ले। इससे भी जो उपमा में टेस्ट है काफ़ी बढ़ जाता है। और ये किशमिश भी हमारा राइज कर गया है। अब इसे तेल में डाल देते हैं आधे छोटे चम्मच के करीब जीरा, सरसों के दाने आधे छोटे चम्मच और 1/4 चम्मच हींग। सभी को सौते कर लेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक हरी मिर्च जिसे मैंने बारीक काट लिया है। आप हरी मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। बारीक कटे हुए प्याज एक मीडियम साइज के प्याज को हमें अच्छी तरह भूनना है जब तक इसका जो कलर है वो चेंज ना हो जाए। और इसे में डाल देते हैं करी पत्ता 10 से 12। करी पत्ता डालने से इसका जो फ्लेवर है काफ़ी बढ़ जाता है। अगर आपके पास नहीं हो तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। मटर के दाने आधे कप के करीब। मटर को मैंने ब्लांच कर लिया है 2 से 3 मिनट के लिए ताकि यह अच्छी तरह पक जाए। आप चाहे तो फ्रोजन मटर भी ले सकते हैं। डाइस किए हुए गाजर, यहाँ पे मैंने एक गाजर लिया है और एक शिमला मिर्च, इसे भी मैंने इस तरह से डाइस कर लिया है। और इन सभी सब्जियों को हम लगभग 70 to 80% cook करेंगे। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया है स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने से सब्जी हमारा जल्दी पकेगा।
तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, सब्जी हमारा 70% कुक हो गया है। अब मैं इसमें डाल देती हूँ गर्म पानी। यहाँ पे ठंडा पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। अगर आप ठंडा पानी डालेंगे तो आपका जो उपमा बनेगा एक दूसरे चीज चिपका हुआ रहेगा, खिला खिला नहीं बनेगा। तो इसीलिए आप यहाँ पे गर्म पानी ही डालें। अब इसमें डाल देते हैं सूजी, और सूजी को हमें इस तरह से डालने हैं चलाते हुए, ताकि इसमें लम्स ना आए। इसे आप लगातार चलाते रहेंगे जब तक ये अच्छी तरह मिक्स ना हो जाए। और ये देखिए सूजी हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसे कवर कर देते हैं 2 से 3 मिनट के लिए। इसे हमें कवर करके पकाना है और फ्लेम को हम लो कर देंगे। और देख सकते हैं फ्रेंड्स, सूजी हमारा अच्छी तरह पक गया है और यह कढ़ाई को भी छोड़ने लगा है। और जैसे जैसे यह ठंडा होगा वैसे ही यह खिला खिला बनेगा। ऊपर से डाल देते हैं हरा धनिया, जिसको मैंने बारीक काट लिया है। और ये हमारा उपमा बनकर तैयार है। पर इसमें अभी एक चीज़ और डालने हैं, इससे इसका जो टेस्ट है काफ़ी बढ़ जाएगा। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधे चम्मच के करीब घी। आप एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिए। घी डालने से इसका जो स्वाद है काफ़ी बढ़ जाता है। तो ये हमारा हेल्दी शानदार उपमा बनकर तैयार हो गया है और फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है। तो चलिए इसे गार्निश कर लेते हैं मूंगफली के दाने से और किशमिश से। आप भी इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और आप इसे गर्मा गर्म सर्व करें। तो होप सो आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें बेल आइकन के साथ, लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें। तब तक के लिए thank you, bye bye.